दोस्तो आज हम समय यात्रा यानी टाइम ट्रेवल से जुड़ी एक सची घटना के बारे में जानेंगी ये घटना जून 1951 की है जब एक रात 11 से 11.30 के बीच नियू यॉर्क टाइम स्क्वेर के सामने एक आदमी अचानक प्रकट हो जाता है उसे देखकर आसपास के तमाम लो गया वो घबरा गया मानों जैसे उसे लग रहा हो कि वो किसी अलगी दुनिया में आ गया है इसी बीच वो कुछ समझ पाए तब तक उसकी और तेजी से एक टैक्सी आती है और उसकी उस दुर गटना में मौत हो जाती है फिर उसकी लाश को पोस्ट माटम के लिए मुर्दा गल ले जाया जाता है और जब उसके सभी चीजों की तलाशी लिग गई तब उसके पास से बहुती आच्चरे चकित कर देने वाली चीजे मिली उन चीजों में तामबे का एक टोकन था एक बिल जिस पर घोडे के तबेले का पता और नाम लिखा था एक बिजनेस कार्ड था जिस पर रुडॉल्फ फेंस नाम लिखा था और उस पर फिफ्ट अवे इस परकार का पता था और उसके पास से सतर डॉलर के पुराने नोट थे जो एक दम नई लग रहे थे और एक खत था जिस पर अठारा सो चेतर का स्टैम लगा हुए था ये सभी चीजे पुरानी होकर भी बिलकुल नए लग रहे थे और उस व्यक्ति की उमर लगबग 27 से 30 साल के बीच की थी ये सभी रहसे में चीजों को देखकर वहां के सभी पुलिस अधिकारी हैरान और परिशान हो गए तो फिर नियॉर्क पुलिस ने इस केस के इन्वेस्टिकेशन के लिए कैप्टन र सोज करनी शुरू कर दी पर ऐसी जगह उन्हें नहीं मिली फिर उन्होंने वहां के बड़े बुजूर्ग व्यक्तियों से बातचित की उनको भी उस जगह के बारे में मालूम नहीं था पर उस बिजनेस कार्ट से जो पता मिला वहां पर फिफ्ट अवे का एक ओपिस था पर रुडॉल फेंस जूनियर और ये टेलिफोन डायरी 1949 की थी तो फिर कैप्टन रीम जल्द से जल्द उस पते पर गए पर वहां जाके पता चला कि रुडॉल फेंस जूनियर की मौद 5 साल पहले हो चुकी है मगर उसकी विद्वा पतनी फ्लोरिडा में रहती थी उनके पतनी का पता मिलने के बाद कैप्टन रीम उनसे मिलने गए तो फिर रुडॉल फेंस जूनियर के पतनी ने जो बाते बताई वो बहुत ही चौका देने वाली थी विद्वा पतनी ने उन्हें बताया कि रुडॉल फेंस सीनियर ये वेक्ति रुडॉल फेंस जूनियर के पिता है और वो 29 साल की उम्र में 1800 चेतर में अचानक गायब हो गए थे। उस विद्वा पत्नी ने बताया कि एक दिन शाम को वो सडक पर गूमने गए थे। उसके बाद ना ही वो घर वापस आये और ना ही उनको तब से किसी ने देखा। इसकी पुलिस कंपलेंड भी की थी ये पूरी बाते सुनकर कैप्टन रीम बहुती हैरान और परेशान हो गए। फिर उन्होंने 1800 चेतर की लापता लोगों की पुलिस फाइल देखी तो उन्हें विश्वास हो गया कि विद्वा पत्नी ने जो बात बताई वो सब सच थी। उ अपने समय से 74 साल आगे भविश्य में आ गए थे पर दुर गटना वर्ष वो कुछ समझ पाए उनकी उस सड़क आत्से में मौत हो जाती है। ये अब तक की सबसे बड़ी समय यात्रा की गटना मानी जाती है और तब से रुडॉल्फिन्स को एक टाइम ट्रेवल माना जात जो अपने समय से अच्छानक ट्राइम ट्रेवल करके भविश्य में 74 साल आगे आ जाता है। दोस्तो इस कटना को इतने साल होने के बावजूद ये रहस्य अभी भी अनसुलजा है। दोस्तो आज के वीडियो में बस इतना ही। दोस्तो वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कम सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दीजिए जिससे हमारी आने वाली अगली वीडियो आपको मिले सबसे पहले तो फिर मिलते है किसे नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत।